हिमाचल परदेश इसकूल सिक्षा बोर्ड ने दसवी कख्षा का वार्षिक परिणाम जारी कर दिया है दसवी कख्षा की टॉप 10 मेरिट सुची में बेटियों ने फिर बाजी मारी है टॉप 10 मेरिट सुची में कुल 92 विद्यार्थी शामिल है इनमें से 71 चात्राएं है बार और भा दिवा कायम किया है मेरिट सुची में पहले दूसरे और दसवे स्थान पर लड़के भूंड़े नहीं मिले जबकि मात्र नवे रंग्क के लिए ही सात लड़कों ने पंद्रा लड़कियों के साथ सथान साजह किया सरकारी स्कूलों से 19 जबकि नीजी स्कूलों से बावन लड़कियों ने मेरिट सुची में जगा बनाई नादोन से रिधिमा शर्मा ने निन्यानबे दिसम्ला आठ छो फिसदी लेकर प्रदेश में टॉप किया है वहीं भावर्ना की कृतिका शर्मा निन्यानबे दिसम्लाब साथ एक फिसदी लेकर दूसरे स्थान पर र हासिल किया है परिक्षा परिणाम चोहत्तर दिसम्लाब पाच एक फिसदी रहा है एक्यानवे हजार छेसो बाइस विद्यारतियों ने यह परिक्षा दी थी इन में से 67,988 पास हुए 10,474 की कपार्टमेंट आई 12,613 फेल हुए है मेरिट सुची में सरकारी स्कूलों के 22 वर नीजी स्कूलों के 70 मिधावियों ने जगह बनाई है यही नहीं स्कूल सिक्षा बोड के दसवी कख्षा के परिक्षा परिणाम में पिछले चार सालों में लगातार गिरावट का कर्म जारी है 2020 के मुकाबले इस बार 25 फिजदी की गिरावट दर्ज हुई है खरा परिक्षा परिणाम ने प्रदेश के स्कूली सिक्षा ढाचे पर सवाल खड़े किये है अगर चल्द सुधारात्मक के कदम न उठाए तो आने वाले समय में परिणाम गंभीर होंगे इस वर्ष पिछले वर्ष के मुकाबले 15 दिन पहले परिणाम घोशित किया गया है इसकूल सिक्षा बोड की ओर से परिक्षा में उत्तरिन परिक्षारतियों की सुविधा के लिए प्रमान पत्र डीजी लॉकर पर भी उपलब्द करवाई जा रही है बोड के अनु पर आवेदन कर सकेंगे पुनर मुल्यांकन के लिए बाइस मही तक आवेदन कर सकते हैं कि सिक्षा से जुड़ी पूरी जानकारिया एक्जाम सेट्मिशन समाचार और मांग दर्शन प्राप्त करने के लिए विद्धालाइफ के ओफिशल वेबसाइट www.vidyallife.com पर विजिट करते रहें और सोशल मीडिया के यूट्यूब, फेस्बुक, इंस्टाग्राम, एक्स पर लाइक, शेर और सबस्क्राइब करें और हाँ, यह बेल बेटन को दबाना ना भूले, आप किसी भी समय सिक्षा से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन या सहायता के लिए विद्धालाइफ के आधिकारिक एमेल आईडी, info at vidyallife.com पर या हमारे आधिकारिक मुबाइल नंबर 9289-866-815 पर सीधे संपर्क कर सकते हैं आज के लिए इतना ही, मुझे यानि अपने दोस्त, होस्ट विजेंदर को दीजे इजाज़त, नमस्कार